Jai Mata Di एवरीवन, कैसे हो आप सब। Welcome to my channel Swati vlog Faridabad. और आज जो है मेरी तबीयत ठीक नहीं है, आज क्या एक महीने से ही मेरी तबीयत जो ठीक नहीं है। और आज है नवरात्रि का पहला दिन, तो चलो मुझे लगा कि आज मैं अपना व्लॉग जो है वो बना लेती हूँ और कल मैं शेयर करूँगी आप लोगों के साथ में। टाइम पे जो है हम लोग सब नहा चुके हैं और हमेशा मैं मंदिर जब भी मुझे साफ़ करना होता है अपना, हम लोग नहा के ही साफ़ करते हैं। और चाहे रात के शाम के टाइम भी, अगले एक दिन पहले भी करना हो तो शाम को पहले नहा के मैं तब मंदिर जो है अपना साफ़ करती हूँ। एक महीने से ना कभी मेरा गला ख़राब हो जाता है, कभी मतलब मुझे फ़ीवर हो जाता है, कभी कुछ भी इस तरीके से छोटा छोटा कुछ ना कुछ ऐसे लगा ही रहता है। ठीक हो जाता है फिर हो जाता है, ठीक होता है फिर हो जाता है। और फिर से मेरा जो गला है ना वो बहुत ज़्यादा ख़राब है और जैसे कि आवाज़ से भी थोड़ा आपको पता लग रहा होगा। और अभी जो है पंद्रह दिन से मैं यहाँ पे थी नहीं, श्राद्ध के टाइम पे मम्मी घर पे गई हुई थी और बस इन्होंने जो सामान पूजा के लेके आए तो यही लेके आ गए थे। तो बस मंदिर इन्होंने साफ़ कर दिया, मैंने बस यहाँ पर लगा दिए हैं सारे भगवान जी भी स्थापना कर दी है सारे भगवान जी की। अभी जो है जितने भी मैंने पूजा के बर्तन धोए हैं उनको बस मैं एक सूखे कपड़े से पोंछ रही हूँ, जितने भी दिए हैं पूजा का और भी बर्तन जो उतने भी होते हैं वो। और सृष्टि भी ना बड़ी खुश हो रही है, देख रही है सब क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, मम्मी क्या कर रही है। और अभी जो है ये वीडियो बना रहे हैं और सृष्टि को दिखा रहे हैं कि मम्मी अभी क्या कर रही है क्या नहीं। और बड़ी खुश हो रही है वो, और बिल्कुल भी गोदी से ना उतर नहीं रही है, कभी इनकी गोदी में कभी मेरी गोदी में, और उसको बड़ा अच्छा लग रहा है। और शुरू से ही ना घर का कैसा माहौल रहता है ना वैसा ही बच्चा सीखता है। और जैसे मैं टीवी में भजन लगा देती हूँ, ये इसको बड़ा अच्छा लगता है सुनना भजन। और ये ना भजन सुनती रहती है, क्लैपिंग करती रहती है, इसको बड़ा अच्छा लगता है, तालियां बजाती रहती है। कि मुझे ज़्यादा पूजा तो करनी आती नहीं, जैसी भी आती है बस वैसी कर लेती हूँ। और लास्ट में बस भगवान को बोल देती हूँ, भगवान कोई भी गलती हो मुझे क्षमा करना, कुछ भूल गई हूँ तो मुझे माफ़ करना। और बस मैं दुर्गा चालीसा जो है वो पढ़ती हूँ। और अभी बस हम लोग मिलके सब आरती करेंगे। और सृष्टि देखो कैसे घंटी बजा रही हैगी। और अभी जो है हमारी पूजा हो चुकी है, तो माता रानी के आप लोग भी दर्शन कर लीजिए, आरती ले लीजिए। और बस यही कहूँगी कि भगवान जिस जो भी माता रानी इस वीडियो को देख रहा है, जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हैं, उनकी ज़िंदगी में खुशियाँ लेके आओ, उनके सारे दुख कष्ट को दूर कर दो, उनको स्वस्थ रखो और बहुत सारी खुशियाँ आए उनके घर में। और पहले मैंने सोचा था कि अलग से माता की चौकी बनाऊंगी, लेकिन वो मैं कर ही नहीं पाई क्योंकि समय नहीं था इतना जो कि मैं करती, उसके सा, साथ में बहुत सारी अरेंजमेंट करनी होती है उस वजह से। और कोई भी काम आप करते रहो ना तो एक आदत सी बनी रहती है। जैसे कि मैं व्लॉगिंग करती थी, मेरी एक आदत बनी रहती थी, अब बहुत कम हो गया है और बस धीरे धीरे उसको भी शुरू करूँगी। यहाँ पर आप देखो बहुत सारा सामान रखा है जो मम्मी घर से मैं लेके आई थी, तो मैंने कल तो उसको सामान को अरेंज नहीं किया था, तो आज करूँगी मैं उस सारे सामान को अरेंज।
तो वैसे तो सृष्टि के जो कपड़े मैं रखती हूँ वो दूसरी अलमारी में रखती हूँ, लेकिन अब मैंने सोचा है कि इसके है ना इस रूम जो है, ये वाला जो रूम है इस रूम की जो अलमारी है उसमें मैं सारे कपड़े अरेंज करूँगी। तो पहले जितना भी इसमें सामान रखा है उसको सारा मैं निकाल लेती हूँ, उसके बाद अच्छे से, क्योंकि कहीं भी आप जहाँ भी आप सामान अरेंज करते हो, सफाई करते हो, तो सबसे पहले उसको सारे सामान को निकालना होता है। और इस काम को भी मैंने ना बहुत पहले से सोच के रखा था, लेकिन मैं कर ही नहीं पा रही थी। आ, किसी न किसी काम में बिज़ी हो जाती हूँ, ना व्लॉगिंग कर पा रही हूँ, ना कोई घर का अच्छे से काम कर, कर पा रही हूँ, घर पे भी ध्यान नहीं दे पा रही हूँ, और बस ऐसे ही पूरा पूरा दिन चला जाता है। फिर मैं ना बहुत ज़्यादा ना ये सब सोच सोच के ना परेशान हो रही थी कि मैं कोई भी काम क्यों नहीं कर पा रही हूँ, क्योंकि बहुत सबके बच्चे होते हैं, सबके अपनी फैमिली देखनी होती है, पेरेंट्स होते हैं उनके, सबको वो बहुत अच्छे से हैंडल कर लेते हैं, मैं क्यों नहीं कर पा रही हूँ। ये सब सोच सोच के ना मैं काफ़ी टाइम से ना बहुत परेशान हो रही थी। तो मुझे लगा नहीं, मैं कहीं ना कहीं से तो मुझे शुरू करना ही पड़ेगा। और हर किसी के पास ही है ना चौबीस घंटे होते हैं, और वो चौबीस घंटे में ना इतना कुछ कर लेते हैं, और मैं बिल्कुल भी कुछ भी नहीं कर पा रही हूँ, ना मैं ढंग से अपना अपने आप को ध्यान दे पा रही हूँ, ना बच्चे पे इतना, और ना ही मतलब कि ये मेरी इतनी हेल्प कर देते हैं तो जाके हमारा काम चल रहा है, और ना ही मैं घर के ऊपर ध्यान दे रही हूँ। कुछ भी मतलब कि लाइफ में ना ऐसा लग रहा है रुक सी गई है लाइफ, कुछ कर नहीं पा रही हूँ मैं, और बिल्कुल भी मुझे ना अच्छा ही लग रहा लग रहा है। और अभी देखो सृष्टि को भी बड़ा मज़ा आ रहा है, ये भी मतलब कि यहाँ बैठी बैठी मतलब कि परेशान नहीं कर रही है बिल्कुल भी। इस वक्त ये इसको भी सारा सामान देख रही है, कभी ये उठा रही है कभी वो उठा रही है, और जहाँ मैं इसको रोकूंगी ना तब इसको प्रॉब्लम शुरू हो जाएगी। तो मैं इसको रोक नहीं रही हूँ, इसको जो कर रही है करने दो, मैं कहा मैं अपना भी काम कर लेती हूँ। और पहले मैंने सोचा था कि मैं दूसरा सूट पहनूंगी, तो मैंने फिर देखा कि इसी सूट पे जो कि प्रेस करके रखा हुआ है और और सारे सूट तो ऐसे ही हैं, और अभी टाइम नहीं है कि सुबह सुबह मैं प्रेस लेके बैठूँ प्रेस करूँ, तो मैं यही वाला जो सूट है अपना यही पहन लेती हूँ आज तो। और यहाँ पर जो है मैंने अलमारी जो है अच्छे से साफ़ कर ली है, तो वही जो न्यूज़पेपर लगा हुआ था वही मैंने अच्छे से दोबारा लगा दिया है। तो अभी जो है यहाँ पर जितने भी मेरे बैग है वो जिसमें सृष्टि का सामान है वो मैं खाली करूँगी। दो बैग है जिसमें सिर्फ सृष्टि का ही सामान है, एक में बिल्कुल नई चीज़ें रखी है मैंने, और एक में जो है बैग जो रेड कलर का साइड में दिख रहा है और उसमें मैंने जो मैं कपड़े लेके गई थी यहाँ से वो है। और इस जो ब्लैक वाला जो पिट्ठू बैग है इसमें सारे इसके जो नए कपड़े हैं मैंने वो रखे हुए हैं, जितना भी इसका सृष्टि का सामान है नया, एक दो सामान होगा जो मेरा होगा, नहीं तो सारा इसी का है। अभी जो है मैंने एक बैग जो है वो खाली कर लिया है, और अभी जो है दूसरा बैग में देखती हूँ क्या क्या सामान है उसको भी खाली करूँगी। और सृष्टि की भी जो है तबीयत ठीक नहीं है, उसको भी सर्दी हो गई है और बहुत मतलब खांसी हो गई है उसको। और ये सब चीज़ें ना एक तो मौसम ऐसा हो रहा है, चेंज हो रहा है, और दूसरा ये है कि बच्चों को थोड़ा बहुत होता ही रहता है। और मैं सृष्टि के लिए जो कि इस बार गई थी तो पायल लेके आई हूँ। तो ये वाली पायल मैंने बहुत टाइम से सोच रखी थी, इसमें ना पूरे में घुंघरू लगे हुए हैं, बहुत अच्छे से बजती रहती है। तो ये वाली लेके आई हूँ और इसको बहुत अच्छी लगी। जब मैं दुकान पे तब भी मैंने इसको दो दिखाई थी, उसने ये वाली इस मैंने मतलब कि ऑर्डर दे के बनवाई थी, तो दो डिज़ाइन बनाए थे उन्होंने, इसने इस वाली को हाथ लगाया तो मैंने यही ले ली थी, क्योंकि मुझे दोनों ही पसंद थी। इसने इसको हाथ लगाया तो मैंने यही ले ली थी। और अभी जो है सारे कपड़े जो है सृष्टि के इसमें मुझे अरेंज करने हैं, और बहुत सारे तो इस बार में जो मैं सर्दी के कपड़े हैं वो ख़रीद के लेके आई हूँ। तो क्योंकि जो पिछली बार के सर्दी के कपड़े वो तो इसको आएंगे नहीं, और ना ही वो जो गर्मी वाले कपड़े हैं वो अगली बार इसको आने वाले हैं। तो इसलिए मैं बहुत कम ही जो कपड़े हैं इसके ख़रीदती हूँ, और बहुत ज़्यादा ऐसे नहीं कि बहुत सारे कपड़े ख़रीद लेती हूँ। और बहुत बड़े साइज़ भी है ना बच्चों को पहनाओ तो वो अच्छे नहीं लगते हैंगे, और थोड़ा मीडियम सा साइज़ ही रखती हूँ मैं हमेशा, नहीं तो क्योंकि इसके मैं हर महीने जो है कपड़े भी छांटती रहती हूँ जो कि नहीं आते हैं जो। और कई बार तो मुझे बहुत दुख होता है कि इसने ये वाले कपड़े तो पहने ही नहीं है, एक दो बार ही पहने हैं। और यहाँ पर सृष्टि और सृष्टि के पापा आप सबसे हेलो कर रहे हैं। और ये सब इन्होंने कब किया मुझे पता ही नहीं लगा, क्योंकि शायद हो सकता है कोई मुझसे मिलने आया था तो तब इन्होंने ये वीडियो बनाई हो। और देखो आप सब कि कैमरे को देख के कितनी पहले ये बहुत वो करती थी, लेकिन अब थोड़ा सा देखती हूँ मैं स्माइल करती है, सेल्फी लेती है तो हम बोलते हैं स्माइल करो तो स्माइल करती है, और बड़ी खुश हो रही है अपने आप को देख के। अब थोड़ा थोड़ा सब चीज़ों को जानने लगी है, पहचानने लगी है। इस वाली जो क्लिप को देख के तो मुझे खुद को ही बहुत अच्छा लग रहा है कि कैसे सृष्टि और सृष्टि के पापा दोनों एंजॉय कर रहे हैं कैमरा में देख के, क्योंकि ऐसे बहुत ही कम होता है और जो ये पल होते हैं, क्योंकि हर पल को ना कैमरे में कैद करना संभव नहीं होता हैगा, क्योंकि हर समय हम फ़ोन कैमरा इस तरीके से लेके रखें और हर चीज़ को कैप्चर करें, वो थोड़ा और बच्चा दोबारा रिपीट भी नहीं करता है। तो यहाँ पर मैंने अपना एक ऑर्गेनाइज़र है वो निकाल लिया है, जो सृष्टि के कपड़े नहीं आते हैं वो उसमें से मैं अभी छाट छाट के निकाल रही हूँ। बहुत सारी टी शर्ट ऐसी है जो मैंने एक दो बार ही पहनाई होंगी इसको, क्योंकि कई बार ऐसा लगता है ना कि ये तो कहीं बाहर जाएंगे तब हम पहना लेंगे, और बस इसी चक्कर में वो इसके कपड़े जो है वो बहुत सारे जो है छोटे हो जाते हैं। बहुत सारे ऐसे सेट है जो कि एक दो बार ही पहनाए हैं जो कि छोटे हो गए हैं। ये वाला देखो कितना अच्छा है, ऐसी इसी तरीके के पूरे पूरे सेट है ये। इसके साथ में ना जीन्स की जो शॉर्ट्स होती है ना वो है, वो तो बहुत टाइट हो गई है, तो इसको मैं देखती हूँ एक दो बार पहनेगी तो इसको रख लेती हूँ अगर आई तो, क्योंकि ना कई कपड़ा ना पहनाने में तो सही रहता है, लेकिन जब निकालती हूँ ना तो बड़ी दिक्कत होती है, बहुत रोती है। तो ये मनाही करते हैं ऐसे कपड़े पहनाने की क्या ज़रूरत है, ये कपड़े मत पहना इसको।
और कुछ दिन पहले ही मैं ना गौशाला गई थी, वो वीडियो मैं बाद में शेयर करूँगी आप लोगों के साथ में, आ, कभी फिर कभी शेयर करूँगी क्योंकि बनाई तो है। तो वहाँ पर भी है ना मैंने देखा था कि कोई आए हुए थे, तो वहाँ पर जो इतने बच्चे थे सबको बहुत सारे ना कपड़े दे रहे थे। तो मैं सोच रही हूँ सृष्टि के पास है ना बहुत सारे कपड़े हैं जो कि अब इसको नहीं आते हैं, तो वो मैं वहाँ पर दान दे के आऊँ। तो आप बताना कि मुझे देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए, क्योंकि बहुत लोग कहते हैं कि पहले बच्चे के कपड़े नहीं देने चाहिए। तो बहुत सारे हो गए, एक बेड का साइड तो मेरा ना बिल्कुल इसके कपड़ों का ही भर चुका है जो कि इसको नहीं आते हैं जो। और अभी थोड़ा सा बेड है ना खाली खाली सा लग रहा है, तो अच्छा लग रहा है देख के कि हाँ कुछ तो काम मेरा हो गया है। कोई भी काम करते हैं ना तो जब शुरू करते हैं तो बड़ा अच्छा लगता है, जब वो नहीं हो संभल में आता है ना तो बड़ा दिक्कत होती है कि। तो बड़ा मैं खुशी हूँ इस वक्त कि हाँ चलो कितना सारा काम मेरा जो वो हो गया है, जो मैं इतने दिन से सोच रही थी, जो मैं नहीं कर पा रही थी वो मैं कर कर दिया है मैंने। तो चलो अब मैं दिखाती हूँ सृष्टि के सारे कपड़े आप लोगों को। तो ये वाले जो कपड़े हैं आगे आगे जो है वो तो ये डेली यूज़ करने वाले हैं। ये जो पीछे के नीचे नीचे जो है वो सारे इसके गर्म कपड़े हैं जो कि मैं इस बार जो ख़रीद के लेके आई वो जो इसने एक बार भी नहीं पहने हैं। और आगे जितने भी मैंने लगाए हैं वो डेली यूज़ हो जाएंगे, इसके हैंकी है, रनर है, वो सब। और यहाँ पर जितने कपड़े हैं वो डेली यूज़ करने वाले हैं इसके। कुछ ये जिसमें दाग वाग लगे ना वो मैं रात के टाइम इसको पहना लेती हूँ चेंज करके। और अब आ गई है मेरी अलमारी की, जो देख सकते हो हालत इतनी ख़राब हो गई है। तो इसको भी मुझे लगा लगे हाथ में इसको भी अरेंज कर देती हूँ। वैसे मैंने सोचा इस रूम की मैं अच्छे से पूरी सेटिंग करूँगी, जो कि मैं नहीं कर पाई हूँ। बस जो थोड़ा बहुत जो काम मैं आज कर पाई हूँ वही मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ। और इस वक्त भी मुझे ना बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही है, पंखा भी चल रहा है, एसी भी चल रहा है, पता नहीं क्या है, कभी सर्दी लगती है कभी गर्मी लगती है, कैसा अजीब सा मौसम हो गया है, पता नहीं मुझे ही लगती है सबको लग रही है। कुछ मैं इस तरीके से भी अरेंज करूँगी कपड़ों को, जो कि सर्दियों वाले कपड़ों को मैं इसमें अरेंज कर चुकी हूँ। थोड़े बहुत जो हटाने हो वो हटा दूँगी, क्योंकि अभी ऐसा है नहीं कि सर्दी का पूरा अच्छे से मौसम आ गया है। तो जो कॉटन के कपड़े हैं वो मेरे थोड़े बहुत चल जाए जो एक एक इस वाले जो मंथ में है ना। बीच बीच में हमें ना इस तरीके से करते रहना चाहिए अपनी अलमारी को अरेंज, जो कि सारा सामान बाहर निकालो, अच्छे से उसे क्लीन करो, चाहे मैस भी ना हुई हो तो भी हमें करना चाहिए। जैसे अभी मेरी तो हो रखी थी, लेकिन ना भी हो रखे हैं तो भी हमें इस तरीके से करना चाहिए, जो कि हमें पता लग जाता है। जो हमारे जो कपड़े जो पीछे छुपे हुए हैं वो भी हमें कि हाँ इतने दिन से हमने ये नहीं पहने हुए हैं। तो अभी दो जो खाने हैं उसके तो मैंने निकाल के साफ़ कर लिए हैं, निकाल लिए हैं कपड़े। और सबसे ऊपर वाले के देख रही थी कि इसको भी हटाऊँ कि नहीं हूँ, ये मुझे ठीक लगे तो ये मैं हटाऊँगी नहीं। जब आपकी तबीयत ठीक ना हो और तब आप ये सब काम लेके बैठ जाओ तो बड़ी दिक्कत होती है। लेकिन मुझे मुझे लगा था नहीं आज मुझे करना है तो करना ही है ये सब काम मुझे अपना।
और जो है ना मेरी अलमारी है ना बहुत ज़्यादा गंदी नहीं है, तो मैं बस एक खाली सूखे कपड़े से इसको साफ़ कर रही हूँ, कोई गीला कपड़े से साफ़ नहीं कर रही हूँ, कोई मैं कुछ और चीज़ से मिक्स करके कपड़े इसको साफ़ नहीं कर रही हूँ। सिर्फ हल्का सा सूखा सा कपड़ा इसको, मतलब जो न्यूज़पेपर मैंने बिछा रखा है उसको हटा के अच्छे से बस साफ़ कर रही हूँ मैं। और मैंने सोचा था ना कि श्राद्ध के टाइम पे ना पूरे घर की क्लीनिंग करूँगी, क्योंकि दिवाली भी आने वाली है, तो श्राद्ध से श्राद्ध के टाइम पे जो कि सारा घर जो है अच्छे से साफ़ हो जाएगा, फिर नवरात्रि जो है वो शुरू हो जाएंगे। लेकिन बस मैं वो कर ही नहीं पाई क्योंकि श्राद्ध के टाइम पे मम्मी घर चली गई थी इस वजह से। और यहाँ पर जो है मेरी अलमारी की अच्छे से मैंने क्लीन कर क्लीनिंग जो है वो कर लिया है। अभी दिखाती हूँ बेड पे कितना बुरा हाल हो रखा है, सारे कपड़े हैं मेरे ये, और ऐसे हो रहे हैं कपड़े जो कि। और ये एक सूटकेस है जिसमें मेरे सारे जो भी मैं नए सूट सिलवा के लेके आई हूँ, और इसी लिए मैं स्पेशल वहाँ पे गई थी कि मुझे अपने बहुत सारे कपड़े जो है वो सिलवाने थे। कब मेरे पास कपड़े रखा हुआ था, कपड़ा मैंने ख़रीद के, तो वही मुझे सिलवाना था। यहाँ पे बहुत ज़्यादा महंगी सिलाई है, इस वजह से मैं गई थी। और अभी जो है जितने भी मेरे जो कपड़े मैं नहीं पहनूंगी तो वो मैं इसमें मतलब सारे अरेंज कर दूंगी, और जो जो मैं और जो मेरे डेली यूज़ के होंगे और थोड़े बहुत ये फेस्टिवल के टाइम में जो सूट अच्छे लगे वही मैं अपनी अलमारी में रखने वाली हूँ। और सारे जो अभी नहीं पहनूंगी, मतलब बहुत ज़्यादा गर्मी होती है तब उस टाइम पे जिसमें मेरी कुर्तियाँ हैं और जो सूट है वो सब मैं अपने पैक करके रख दूँगी। सारे बेड पे जितने भी कपड़े फैले हुए ना, देख के इनको मैं परेशान हो गई कि कहाँ से मैं शुरू करूँ कहाँ से नहीं, मुझे समझ नहीं आ रहा था। तो थोड़ी देर पहले मैं बैठ गई, फिर मैंने सोचा कि नहीं, जितने कपड़े मुझे नहीं पहनने हैं जो जो सामने आते रहेंगे वो मैं इसमें ऑर्गेनाइज़र में रखती रहूँगी, और जो मुझे समझ में आएगा हाँ ये मैं भी पहन लूँगी उनको मैं अलमारी में रखती रहूँगी। तब मुझे थोड़ा सा राहत मिली, नहीं तो मैं इनको देख देख के परेशान हूँ कहाँ से शुरू कहाँ से नहीं, क्योंकि एक तो होता है आयरन किए कपड़े अच्छे से रखे रहते हैंगे, और कुछ कपड़ों में कंफ्यूज रखूँ कि अलमारी में रखूँ ऑर्गेनाइज़र में रखूँ, कुछ इस तरीके से परेशान हो रही थी मैं। और अगर मैं सोचूं कि सारे ही कपड़े रखने हैं जो मेरे पुराने भी कपड़े हैं और जो मैंने अभी भी जो सिलवा के, लेकिन सब मैं इसमें रखूँ तो वो तो आने से रहे नहीं, आएंगे नहीं इसमें। तो मुझे कुछ तो कपड़े इसमें से हटाने ही पड़ेंगे जो मेरे पुराने हैं, और कुछ तो ऐसे कपड़े हैं जो कि मुझे लगता है कि किसी को दे दूँ तो ठीक है, लेकिन अभी तो नहीं दे रही हूँ, लेकिन आगे चल के मैं दे दूँगी उनको। अभी मैं सोच रही हूँ इस ऑर्गेनाइज को ऑर्गेनाइज़र को रखूँ कहाँ पर, अलमारी में ही कहीं रख दूँ या फिर जगह बना के, या कहाँ रखूँ, बेड पे ही कहीं। तो बेड पे मुझे कहीं समझ नहीं आ रहा था कहाँ रखूँ, मैंने नीचे साइड में रख दिया है इसको। और फिर मैं दूसरा ऑर्गेनाइज़र निकाला कि वो और मैं जो कपड़े हैं वो पैक करना शुरू कर दूँ। तो जब मैं अपने जिठानी घर में वहाँ पे कॉटन के दो सूट लिए थे तो तब तो मुझे ये आ रहे थे, लेकिन अब ये मुझे ना आ नहीं रहे हैं दोनों के दोनों कॉटन के सूट। थोड़े से धोने के बाद ना ये थोड़े से श्रंक हो गए हैं इस वजह से। और ये वाला सूट तो मैंने सिर्फ एक बार ही पहना है, दूसरा एक और ग्रीन कलर का वो मैंने तीन चार बार पहन चुकी हूँ, वहाँ पर भी पहना बहुत, और इसको सिर्फ मैंने एक बार ही पहना है। और ये जो रेडीमेड सूट होते हैं इनमें तो बिल्कुल भी फैब्रिक अंदर होता नहीं है कि एक्स्ट्रा फैब्रिक हो तो थोड़ा बहुत खोल लो, तो इसमें तो बिल्कुल भी कपड़ा भी नहीं है जो कि मैं इसको खोल खोल लूँगी।
और जब मम्मी घर पे गई थी, सिर्फ मैं दो ही बैग लेके गई थी। और ये वाला जो सूटकेस है वो तो मेरी मम्मी का ही है, एक लाल रंग का बैग, एक पिट्ठू बैग, ये दो लेके गई थी मैं। और उसके बाद तो मैं चार पांच बैग जो है वो करके लेके आई हूँ वहाँ से। और इसमें मेरे सारे अभी जो मैंने नए सूट है वो सिलवाए हैं, कुछ पुराने हैं जो कि मैं ठीक करवाने के लिए लेके गई थी। लेकिन वही बात है ना कि पुराने कपड़े कोई ठीक ही नहीं करता है, जितने भी आपके होते हैं ना वो टेलर नहीं करेगा ठीक, जो नए सिलवा लो उनसे कितने भी, लेकिन जो उनके लिए उनके जो पुराने ठीक करवाने होते हैं ना, जैसे कि टाइट हो गया तो लूज़ करवाने हैं, फिटिंग ठीक करवानी है, तो वो वाले कपड़े वो टेलर करता ही नहीं है कि मेरे पास तो टाइम ही नहीं है, और नए दे दो तो वो सील देते हैं। अभी जितने भी मेरे सूटकेस में कपड़े हैं वो सारे मैं पहले खाली कर लेती हूँ, उनको अच्छे से अलमारी में अरेंज करती हूँ, फिर देखती हूँ कितने सूट और इसमें स्पेस है, कितने और कपड़े जो है मेरे आ जाएंगे। अभी जितने भी मैंने सूट सिलवाए ना वो डेली वेयर के कपड़े ही हैं, ऐसे नहीं है कि मैंने कोई पार्टी वेयर सूट सिलवाए, डेली यूज़ की ही सूट है, क्योंकि मेरे पास सारी कुर्तियाँ कुर्तियाँ थी और उनके साथ लेगिंग थी, तो मुझे थोड़ा सा कंफर्टेबल नहीं लग रहा था लेगिंग पहनने में उनके साथ में, तो इसीलिए मैंने सारे सूट जो है सिलवार वाले और पैंट वाले जो हैं वो इस तरीके से सिलवाए हैं। तो सूटकेस जो है एक साइड का तो बिल्कुल खाली हो गया है, बस दूसरे साइड का और जो है मुझे वो खाली करना है। पहले ना बहुत सारे कलर जो है ना वो मैं नहीं पहनती, जैसे कि ये पैरेट ग्रीन वाला कलर है तो इसको मुझे लगता है मेरे ऊपर ये अच्छा ही लगेगा, लेकिन इस बार मैंने ये सब कलर अलग अलग कलर जो है वो सिलवाए हैं। तो यहाँ पर सूटकेस जो है वो मेरा बिल्कुल खाली हो चुका है। और यहाँ पर देखो मैंने किस तरीके से अलमारी जो है अपनी ऑर्गेनाइज़ की है, बहुत भरी भरी भी नहीं लग रही है कि बहुत मैंने भर लिया है इसमें। तो और जितने भी कपड़े थे सब मैंने उठा के रख दिए हैं यहाँ पर। और इसमें से भी जो है अब सर्दी आएंगी तो कुछ कपड़े हटा के और जो कि मेरे सर्दी वाले कपड़े इसमें रख, रख, रख सकती हूँ मैं। और यहाँ पे नीचे भी मैंने अच्छे से ऑर्गेनाइज़ कर दिया है, जितने भी मेरे पजामा टी शर्ट है वो भी, ये तो मेरे बहुत सारे खाली हो जाएंगे, जितने भी पजामा टी शर्ट में बहुत सारा स्पेस भी है। तो अभी हो गई है शाम, तो अभी मैं शाम की जो है वो पूजा कर रही हूँ। तो लगभग जो है मैंने अपना पूरा दिन जो है आपके साथ में शेयर ही किया है, पूरा दिन तो नहीं किया, जैसे कि बीच में मैंने खाना बनाया, जैसे सुबह की पूजा करने के बाद मैंने मैंने खाना बनाया था वो आप लोगों के साथ में शेयर नहीं किया है। और बस अभी हम शाम की पूजा कर रहे हैं। और आज सुबह मैंने बस है ना पूजा करने के बाद कुछ फल खाए थे, उसके बाद अभी मैं खाना खा रही हूँ, वो भी रात के टाइम, मतलब कि सात बजे टाइम मैं खाना खा रही हूँ ये। और कैसा लगा मेरा व्लॉग ज़रूर बताना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो।